दोस्तों स्काईनेट के बारे में तो शायद आप सभी ने सुना होगा, लेकिन आप नहीं जानते होंगे शायद Botnet के बारे में। तो आज आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए, मैं आपसे इसी के बारे में बात करने वाला हूं कि आखिर Botnet क्या है, कितना खतरनाक है, कैसे इसको काम में लेते हैं cybercriminals अपने फायदे के लिए, और आप कैसे बचे रह सकते हैं एक Botnet का हिस्सा बनने से। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं technical guruji. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे हम सभी देखते हैं कि जो internet है वो बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। रोज़ाना कितने सारे नए यूजर्स आ रहे हैं internet पे और जो साइज़ है वो बस बढ़ता ही जा रहा है। लेकिन यहाँ पे एक और बात ये भी है कि जो cybercrimes हैं वो शायद जिस स्पीड से internet बढ़ रहा है उससे और तेज़ी से बढ़ रहे हैं। रोज़ाना कितने सारे अटैक्स होते हैं, कितने अकाउंट्स को हैक किया जाता है, कितने सारे स्पैम आपको देखने को मिलते हैं online, कितने सारे तरह तरह के फ्रॉड्स होते हैं, कितनी वेबसाइट्स पे तरह तरह के अटैक्स को किया जाता है। तो हम यहाँ पे सोचते हैं कि भाई वो जो cybercriminals हैं वो शायद बहुत ज़्यादा पावरफुल सिस्टम्स को काम में लेते होंगे, उनके पास में तरह तरह की फैसिलिटीज़ हैं, इसीलिए वो सारे इस तरह के बड़े बड़े जो cybercrimes हैं वो अंजाम उनको देके कंप्लीट उनको कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि उनके पास में एक आर्मी हो बहुत सारी, हज़ारों लाखों computers की, जो कि इंडिविजुअली इतने पावरफुल नहीं है, लेकिन जब सब साथ में मिल जाएं तो वो कुछ भी काम कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों इसी इन्फेक्टेड computers की आर्मी को हम कहते हैं Botnet. ये दो वर्ड से मिलके बना है, रोबोट नेटवर्क या फिर एक ऐसा नेटवर्क जो वो साइबर क्रिमिनल कंट्रोल करता है अपने फ़ायदे के लिए। और हो सकता है कि आपका COmputer भी ऐसे ही किसी नेटवर्क का हिस्सा बना हुआ हो या क्या पता बनने वाला हो। तो आप इस वीडियो को देखिए, मैं आपसे बात करने वाला हूं कि ये आखिर होता कैसे है। दोस्तों देखिए, जो भी कोई अटैकर है, जो भी कोई साइबर क्रिमिनल है, उसको भी चाहिए होती है पूरी फौज ऐसे बहुत सारे सिस्टम्स की जिनको वो अपने फायदे के लिए काम में ले सके। अब दोस्तों देखिए, इसके लिए होता क्या है कि जो Malware है उनको स्प्रेड किया जाता है। Malware आप जानते हैं कि होते हैं नॉर्मली तीन तरीके के, यहाँ पे Trojan है, यहाँ पे Virus है और Worms है। Trojan सबसे कॉमन है इस केस में, क्योंकि यहाँ पे आप internet पे तरह तरह का सामान डाउनलोड करते हैं, पचास तरह के आप अटैचमेंट्स डाउनलोड करते हैं, आप बहुत सारे softwares को इंस्टॉल भी करते हैं। Trojan जो है वो ऐसा एक पीस ऑफ सॉफ्टवेयर है जो कि हमको देखने में लगता है कि वो एक काम करेगा, लेकिन वो होता है किसी और काम के लिए, और एक बार अगर आप उसको इंस्टॉल कर लें तो वो बाद में अपने रंग दिखाएगा और हो सकता है कि आपका जो COmputer है वो कुछ और ही काम करने लग जाए। तो यहाँ पे होता क्या है कि internet पे ऐसे जो मलिशियस कंटेंट है, बेसिकली जो Malware वगैरह है, वो दोस्तों स्प्रेड किया जाता है, और उसके बाद में जो वो बॉट मास्टर है या बेसिकली वो जो साइबर क्रिमिनल है जो उस पूरे नेट को कंट्रोल कर रहा है, जब उसके पास में सफिशिएंट डिवाइसेस हो जाते हैं तो बेसिकली ताकत बढ़ती जा रही है। पता है कि जो आगे है सामान फैल रहा है, फैलते फैलते जो कंप्लीट आर्मी है वो तैयार हो गई है, और उसके बाद में वो सभी computers जो हैं वो जो चाहे काम करेंगे, सिर्फ वेट करना है उस Hacker के कमांड का, और उसके बाद दोस्तों बड़ी बड़ी वेबसाइट्स पे DDoS अटैक करवाए जा सकते हैं, यानी कि सभी computers को एक साथ रिक्वेस्ट भेजने को लगाया जा सकता है, तरह तरह की hacking एक्टिविटी को भी किया जा सकता है। और इसके अलावा जो आपको पचासों तरह के स्पैम ईमेल्स वगैरह भी मिलते हैं कि तरह तरह का जो सारा सामान स्प्रेड किया जा रहा है, online फ्रॉड्स कितने सारे हो रहे हैं, तो वो सभी होते हैं ऐसे ही Botnet नेटवर्क्स को काम में लेने के बाद में। इनको हम Zombie नेटवर्क्स भी कहते हैं और ये फैलते जा रहे हैं, फैलते जा रहे हैं। आप अक्सर सोचते हैं कि आपका COmputer इतना स्लो कैसे हो गया, आपको तरह तरह के एड्स क्यों देखने को मिल रहे हैं, इतने सारे पॉपअप्स क्यों निकल के आ रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे इसका मतलब ये है कि कोई ना कोई Zombie घुस के बैठा है आपके COmputer में, जो आपके COmputer को इन्फेक्ट कर चुका है और बाद में आगे चल के आपका COmputer शायद और computers को भी इन्फेक्ट करे। तो मेरी रिकमेंडेशन यही है कि आप यूज़ कीजिए एक अच्छा antivirus, पेड हो, ओरिजिनल हो, बेस्ट है। फ्री ऑप्शंस के लिए नहीं जाएंगे तो बेटर रहेगा। और ध्यान रखिए, सावधान रखिए कि ऐसा ना हो कि आपका जो COmputer है वो किसी Hacker के control में है, बाद में कहीं ऐसा ना हो कि आपकी अपनी आईडी ही कोई online चुरा ले और बाद में आपको स्पैम पे स्पैम पे स्पैम पे स्पैम जो ईमेल्स हैं वो आती हैं, क्रेडिट कार्ड जीत गए, लॉटरी लग गई, फ़ोन आपके नाम पे आ गया है। बचे रहेंगे तो सही रहेगा। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कोई सारा सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर दोस्तों आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक या Share नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए और Share भी कर दीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसे ही वीडियोज लेके आता रहता हूं। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।